सो माय डियर स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन में हमें गिवन है find the equation of the circle which touches the line 4x minus 3y plus 10 equals to 0 and 4x minus 3y minus 30 equals to 0। अब आप ध्यान से देखिए 4x minus 3y और सेकंड इक्वेशन में 4x minus 3y, ये दोनों डेटा सेम है, इसका मतलब लाइन पैरेलल होगी और सर्कल इन दोनों पैरेलल लाइन को टच करेगा। और हमें दे रखा है उस सेंटर लाई और उसके जो सर्कल के सेंटर है वो इस इक्वेशन पे लाई करते हैं। तो एक काम करते हैं, सबसे पहले हम एक ज्योमेट्री बना लेते हैं यहाँ पे, ठीक है, तो उसको समझना थोड़ा सा आसान हो जाएगा क्वेश्चन को। तो चलिए अगर हम एक ज्योमेट्री ड्रॉ करें इसकी, तो मैं इसका डायग्राम कुछ ऐसा बनाता हूँ कि मान के चलते हैं ये कोई लाइन है और ये कोई सर्कल है, ठीक, और ये सर्कल का सेकंड ये लाइन इसको टच कर रही है, राइट। तो ये दो लाइनें जो आपने देखी हैं, ये दोनों लाइनें एक दूसरे को क्या कर रही हैं, टच कर रही हैं। सॉरी माय मिस्टेक, सर्कल इस दोनों लाइन को टच कर रहा है, ओके। देखिए तो मैंने ये दोनों लाइनें पैरेलल हैं। अब आपको यहाँ से सबसे पहले सर्कल का डिस्टेंस से रेडियस निकल जाएगा, आ, इन दोनों लाइन के बीच का डिस्टेंस जो होगा उसका हाफ रेडियस हो जाएगा और आपको इसका सेंटर निकालना होगा। लेकिन सेंटर निकालने के लिए उसने हमें ये सेकंड इक्वेशन दे रखी है कि इस सेकंड इक्वेशन पे कहीं पर उसका सेंटर लाई कर रहा है। तो देखिए मैं एक रफ ज्योमेट्री ड्रॉ कर रहा हूँ, ये एक एग्जैक्ट रफ फिगर है जो आप देख रहे हैं, ये कुछ ऐसा रफ फिगर है, इसको थोड़ा करेक्ट कर लेते हैं। तो कुछ यहाँ से लाइन पास हो रही है, ये रहा। तो इस डायग्राम के अंदर देखिए हम यहाँ ये रहा कुछ, ये रफ ज्योमेट्री मैं आपसे बार बार कह रहा हूँ। और इस प्रकार से हमारे पास थ्री इक्वेशंस होगी। तो फर्स्ट इक्वेशन है four x minus three y equals to में या plus ten equals to zero. Second equation as it is आपको मिल जाएगी इसका, और एक माइनस का थर्टी, ये दोनों लाइनें पैरेलल हैं। और जो थर्ड वन लाइन आपको दे रखी, ये लाइन हमारे पास है two x plus y equals to zero. तो चलिए क्या करते हैं, सबसे पहले हम डिस्टेंस फार्मूला लगा के टू पैरेलल लाइन के बीच का डिस्टेंस निकाल लेते हैं। सो देखिए डिस्टेंस फार्मूला अगर आपको क्लियर नहीं है तो मैं मेंशन कर देता हूँ। डिस्टेंस इक्वल्स टू में मॉड होता है C one minus C two under root A square plus B square. अब आप सोच रहे होंगे सी वन क्या है, तो एक सी वन हमारे पास पॉजिटिव टेन हो जाएगा और एक सी टू हमारे पास माइनस का थर्टी। या आप चाहें तो इसको सी वन ले लीजिए माइनस थर्टी को और इसको सी टू ले लें, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और ए और बी का मतलब क्या होगा, तो जो फोर होगा वो ए कहलाएगा और बी जो होगा वो माइनस का थ्री, ये कोफिशिएंट होते हैं। तो यहाँ से हम डिस्टेंस फार्मूला लगा के इसका डिस्टेंस फाइंड कर लेते हैं।
सो देखिए यहाँ से मैं डेटा पुट करके इसका डिस्टेंस फाइंड कर लेता हूँ। तो हमारे पास आ जाएगा distance d equals to mod के अंदर सी वन और सी टू हम लेके चलेंगे तो देखिए टेन और फॉर्मूले के माइनस और माइनस सी हो जाएगा प्लस का थर्टी, ए का मतलब हो जाएगा फोर का स्क्वायर जो होगा सिक्सटीन और बी का मतलब हो जाएगा माइनस थ्री का स्क्वायर मतलब नाइन। और देखिए यहाँ से आपको जो डिस्टेंस मिलेगा वो आपके पास कितना हो जाएगा, तो आपको मिल जाएगा ऊपर से फोर्टी, नीचे से फाइव क्योंकि ट्वेंटी फाइव मिलेगा। तो यहाँ से आप देखेंगे जो डिस्टेंस आपका आएगा वो एट यूनिट आएगा, मतलब एट यूनिट का आपके पास डिस्टेंस है। अब हम जानते हैं कि जो डिस्टेंस है वो एट यूनिट है। ये डिस्टेंस देखिए, ये रहा, ये डिस्टेंस जो आप देख रहे हैं ये एट यूनिट है, तो इसका हाफ क्या होगा, रेडियस होगा। तो यहाँ से डी बाई टू करके आप आर निकाल सकते हैं। तो देखिए सर्कल का रेडियस हमने फोर फाइंड कर लिया। अब आपका मेन काम क्या है, आपको कैसे भी करके सेंटर पता लगाना है। तो देखिए सेंटर के लिए हम सेंटर का इक्वेशन यूज़ करते हैं और यहाँ से मैं आपको बताऊंगा इस क्वेश्चन को हम कैसे इजीली सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए हमारे पास सेंटर का जो इक्वेशन है वो two x plus y equals to में जीरो है। तो इसका यूज़ करके देखिए हम कैसे सेंटर फाइंड कर सकते हैं। तो स्ट्रेट लाइन जब हम स्टडी करते हैं तो देखिए स्ट्रेट लाइन के अंदर बहुत कॉन्सेप्ट्स लगते हैं, यहाँ पे हम इसका कॉन्सेप्ट यूज़ करेंगे। तो देखिए आपके पास जो इक्वेशन दे रखा है वो दे रखा है आपके पास में two x plus y equals to में जीरो, और ये देखिए वो रहा सर्कल और ये रहा इक्वेशन जहाँ से जो पास हो रहा है। तो इसके सेंटर के कोऑर्डिनेट क्या होंगे, तो देखिए इसके सेंटर के कोऑर्डिनेट एच और के मान के चलते हैं। तो अभी दोनों कोऑर्डिनेट इस इक्वेशन में पुट कर दीजिए, ठीक है। तो देखिए एक रिलेशन आ जाएगा आपके पास में। तो क्या फ़ायदा होगा आपको रिलेशन से, तो आप लिख सकते हैं y is equal to minus two x के बराबर, ये इसी इक्वेशन से ही मिला। इसका मतलब हम लिख सकते हैं जब हमें ज़रूरत होगी तो k के बराबर माइनस का टू एच। मतलब यहाँ पे मैं इसके दोनों सेंटर देखिए थोड़ा सा चेंज कर सकता हूँ, ये h होगा तो ये माइनस का टू एच आ जाएगा। अब आपको करना क्या है, आपके पास में देखिए पूरा डेटा आ चुका है, आपको सेंटर फाइंड करना है, रेडियस इसकी फोर है और अब हम यहाँ से सेंटर निकाल लेते हैं। सो देखिए यहाँ पर मैंने टाइम सेविंग के लिए एक फॉर्मूला लिखा हुआ है और ये जो फॉर्मूला आप देख रहे हैं इस पॉइंट पर, इस पॉइंट में डिस्टेंस का फॉर्मूला है, ये स्ट्रेट लाइन में सीखते हैं हम। और डिस्टेंस हमें दे रखा है कि अगर कोई पॉइंट हमारे पास में है, तो देखिए यहाँ पर अगर कोई पॉइंट हमारे पास है, राइट, सो हम कैसे इसको, एक मिनट, हाँ, सो देखिए यहाँ पर आ, मैं इसको अब सॉल्व करता हूँ।
सिस्टम हमारा एक्सेप्ट नहीं कर रहा है ये। सो देखिए मार्कर मेरा काम नहीं कर रहा है, इसमें क्या प्रॉब्लम आ गई है वही देख रहा हूँ मैं। जस्ट मिनट, इसी को ही हम चेक कर रहे हैं। ठीक है। सो देखिए ये डिस्टेंस फॉर्मूला यहाँ पे मेंशन है और हमें करना क्या है, अब हमें जस्ट ये करना है कि इसका यूज़ करना है। तो स्ट्रेट लाइन में हमें ये जो डिस्टेंस आप देख रहे हैं ना, ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस हमारे पास फोर है, तो इसकी जगह पे हम चार लिखेंगे। और ये जो आप इक्वेशन देख रहे हैं इसकी जगह हम ये लिखेंगे ये इक्वेशन दिस वन। और इसके कोऑर्डिनेट देखिए अभी हमने आपको निकाल के बताए वो है एच और माइनस का टू एच, वो सब हम इसमें रख देंगे तो इससे एच की वैल्यू आ जाएगी। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए डी की जगह पे हमने क्या अप्लाई करा, डी के प्लेस पर हम अप्लाई करेंगे फोर, तो यहाँ हमने अप्लाई करा फोर, दैट इज़ द फोर. और देखिए याद रखिए प्लस और माइनस दोनों यूज़ करेंगे आप, और क्योंकि जब हमको मॉड के अंदर वैल्यू मिलती है तो दोनों मिलती है, तो हमें दोनों फाइंड करना होती है। तो चलिए इस फोर इंटू हमने अप्लाई करा और ये हम कोऑर्डिनेट रखेंगे एच, क्योंकि हम ये एच और के पुट करना चाहते हैं इसमें। और आई थिंक आपको ये कंसेप्ट क्लियर होगा। और उसी प्रकार से माइनस का थ्री इंटू और ये हो जाएगा टू एच प्लस का टेन, और डिवाइड में देखिए आपको क्या मिल जाएगा, अंडर रूट आपको मिल जाएगा यहाँ पे ट्वेंटी फाइव, क्योंकि उसका स्क्वायर आ जाएगा। ठीक, तो देखिए यहाँ से हमको मिल जाएगा ट्वेंटी फाइव, तो ये आपको वैल्यू मिल जाएगी ट्वेंटी फाइव। और अब देखिए इसको सॉल्व कर लेते हैं, तो यहाँ से आपको मिल जाएगा और वो वैल्यू आपको मिल जाएगा यहाँ पे प्लस माइनस फोर। देखिए मॉड जैसे आप ओपन करेंगे तो फाइव ऊपर चला जाएगा और यहाँ से आपको मिल जाएगा फोर एच। देखिए ये एच और एच ये नेगेटिव और नेगेटिव पॉजिटिव हो जाएंगे यहाँ पे, तो ये आपके पास हो जाएगा टेन एच और प्लस का टेन, राइट। तो एक काम करिए, आपको यहाँ से मिल जाएगा प्लस माइनस का ट्वेंटी माइनस टेन, आप चाहें तो बाहर निकाल सकते हैं। और इसके इक्वल्स टू में देखिए मेरे ख्याल से टेन का वैल्यू हमें यहाँ पे पॉजिटिव था, देखिए उधर आके नेगेटिव हो जाएगा और आपको ये जो डेटा मिल जाएगा यहाँ से ये मिल जाएगा आपको टेन एच। अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखिए पूरी इक्वेशन आप चाहें तो छोटा भी कर सकते हैं, इसको स्मॉल कर सकते हैं इस पूरी वैल्यू को। तो यहाँ से आपको मिल जाएगा प्लस माइनस का टू माइनस का वन और इक्वल्स टू में एच। तो जब आप नेगेटिव कोऑर्डिनेट और जब आप पॉजिटिव कोऑर्डिनेट रहेंगे तो यहाँ से दो डिफरेंट वैल्यू मिलेगी आपको। सो देखिए यहाँ पर मैंने दोनों वैल्यू फाइंड कर दी, आप देख सकते हैं दोनों वैल्यू हम निकाल चुका हूँ मैं यहाँ पे। जब हम वैल्यू में यहाँ पे डेटा पुट करेंगे इस पॉइंट पे। तो देखिए प्लस का टू माइनस का वन तो यहाँ मिल जाएगा पॉजिटिव वन और माइनस का टू माइनस का वन तो ये मिलेगा माइनस का थ्री। तो सेंटर हम जो एच और माइनस टू एच लेके चले थे उसमें हमें मिल जाएंगे वन कॉमा माइनस टू और माइनस थ्री कॉमा सिक्स। अब एक काम कीजिए, आप इस इक्वेशन को यहाँ पे पुट कीजिए, सॉरी इस वैल्यू को इस इक्वेशन में यहाँ पे पुट कीजिए ताकि हमें पता पड़ जाए कौन से कोऑर्डिनेट इसको सेटिस्फाई कर रहे हैं, राइट। सो देखिए यहाँ पर दोनों coordinates one comma minus two इस इक्वेशन में, जिसमें उस सर्कल का सेंटर लाई करता है और माइनस थ्री कॉमा सिक्स रखिए, देखिए आपको जीरो मिल जाएगा। इसका मतलब अभी तक आपने जो भी डेटा निकाला है वो परफेक्ट डेटा है। अब आपको करना है क्या, सिर्फ आपको इक्वेशन फाइंड करना है। तो ये रहा आपका सर्कल, ये रही वो लाइन, सेंटर कोऑर्डिनेट्स आपको मिल गए। आपको एक कोऑर्डिनेट मिले वन कॉमा माइनस टू और एक कोऑर्डिनेट आपको मिलेंगे minus three comma six. Radius आपके पास कितना है, फोर। तो चलिए इक्वेशन निकाल लेते हैं इसका। तो इसका जो फर्स्ट इक्वेशन निकल के आएगा सर्कल का, वो आपके को मिल जाएगा x माइनस वन का whole square plus y plus two का होल स्क्वायर और फोर का स्क्वायर हो जाएगा थर्टी सिक्स। इसको सॉल्व कर लेंगे तो यहाँ से हमको इक्वेशन मिल जाएगा x square plus y square minus two x plus four y और फोर और प्लस वन फाइव यहाँ से मिल जाएगा माइनस का ग्यारह। ये आपका आ गया पहला इक्वेशन। अब आप निकालेंगे सेकंड इक्वेशन। सेकंड इक्वेशन निकालने के लिए देखिए क्या करेंगे, अब आप कौन सा कोऑर्डिनेट माइनस थ्री और सिक्स यूज़ कर लीजिए। तो देखिए यहीं पर ही कर लेते हैं हम, इसी पॉइंट पर माइनस थ्री और सिक्स पुट कर लेते हैं। देखिए हमको सेकंड इक्वेशन भी मिल जाएगा यहाँ से। तो जैसे ही हम यहाँ पे कोऑर्डिनेट पुट करेंगे तो x minus minus plus three का होल स्क्वायर और y माइनस सिक्स का होल स्क्वायर और इक्वल्स टू में आपको कितना मिल जाएगा, फोर का स्क्वायर वो हो जाएगा सिक्सटीन।